हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल soam academy में। दोस्तों, उच्च प्राथमिक स्तर यानी कि जूनियर लेवल का जो आपका एग्जाम हुआ है यूपी टेट का 18 नवंबर 2018 को जो परीक्षा संपन्न हुई है, उसके पूरे 150 क्वेश्चनों का सॉल्यूशन हम आपको बता रहे हैं और आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई हुई। और इस वीडियो में जो है हमने 100% एक्यूरेसी जो है प्राप्त करने का अपना लक्ष्य किया है, लेकिन फिर भी अगर एक दो क्वेश्चन गलत है तो आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं बाल मनोविज्ञान के पहले क्वेश्चन से। देखिए क्या है पहला क्वेश्चन, समावेशी शिक्षा की एक विशेषता नहीं है। तो इसमें आप थोड़ा मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, तो आपका सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। दोस्तों मेरे पास जो है सी बुकलेट का जो है सेट है, अगर आपके पास किसी और बुकलेट का सेट है तो आप अपना उसी के अकॉर्डिंग अपने जो है ऑप्शन मैच करें और क्वेश्चन भी मैच करें, क्योंकि सभी में क्या है ऑप्शन भी बदले हुए हैं और क्वेश्चन भी बदले हुए हैं। चलिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। तो मेरे पास है सी बुकलेट का सेट। दूसरे क्वेश्चन में है फ्लैंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली से संबंधित नहीं है, तो आपका जो है चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा, मोड। क्वेश्चन नंबर तीन, संभाषण में अर्थ की लघुत्तम इकाई है, तो ऑप्शन ए ध्वनिग्राम। क्वेश्चन नंबर चार, हम करके सीखते हैं, तो किसने कहा था? ये कहा था आपका डॉक्टर मेस ने, ऑप्शन ए करेक्ट। पांचवें क्वेश्चन में देखते हैं, शिक्षण का स्तर नहीं है, तो आपका ऑप्शन है लास्ट वाला वर्णन। क्वेश्चन नंबर छः में देखते हैं, तो छः का ऑप्शन, ऑप्शन उपयुक्त सभी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अगर सात की बात करते हैं तो काली गाय काला कुत्ता काली वस्तु को देखकर डरने लगता है, इसमें सही आंसर होगा आपका सेकंड, अनुक्रिया अनुबंधन। क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ में आपको दिया गया है शिक्षण विधि का चयन करते समय ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है, तो क्या ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है? वो है आपका थर्ड ऑप्शन, अभिभावक की पृष्ठभूमि। अगला क्वेश्चन नौवा, बाल अवस्था की एक विशेषता नहीं है, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, जिज्ञासा की कमी। क्वेश्चन नंबर दस, सृजनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, तो वो होगा आपका सेकंड ऑप्शन, उद्भवन। ग्यारहवा क्वेश्चन देखते हैं, वृद्धि और विकास का प्रथम चरण, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, मानसिक विकास। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, सीखना एक तरह के व्यवहार का तो संशोधन है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, संशोधन है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, स्किनर बॉक्स का प्रयोग किया जाता है, तो स्किनर बॉक्स का जो प्रयोग किया जाता है ऑप्शन थर्ड आपको दिखाई दे रहा हो, प्रसूत अनुबंधन के लिए।
क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं तो चौदह में है बुद्धि मापन की भाटिया बैटरी परीक्षण में है तो पांच उप परीक्षण यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन किसने किया? तो फ्रोबेल यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन सोलह, संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता कौन है? तो ये आपका option third Rogers. Question number सत्रह की अगर बात करते हैं, छात्र के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी विधि क्या है? तो ऑप्शन चार आपको दिखाई दे रहा होगा, अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना। क्वेश्चन नंबर अठारह की अगर बात करते हैं तो डिसलेक्सिया संबंधित है, तो डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? प्रॉब्लम ऑफ पढ़ने की समस्या से, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला देखते हैं, ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग किसके लिए शैक्षणिक प्रावधान के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं? तो ऑप्शन बी यानी कि दृष्टिबाधित छात्रों के लिए, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। बीसवें क्वेश्चन में जाते हैं, सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ क्या है? तो पहला ही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे यानी कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, पहला ऑप्शन करेक्ट। ट्वेंटी वन में देखते हैं, परामर्श का एक तत्व नहीं है, तो आपको यहाँ पहला ही ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, वृत्तिक वृद्धि, ये करेक्ट आंसर होगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर क्या होगा आपका, मनोविज्ञान उत्तर प्रदेश मनोविज्ञानशाला कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? तो ऑप्शन सी इलाहाबाद में है मनोविज्ञानशाला। क्वेश्चन नंबर तेईस, स्किनर का चूहों से जो संबंध है वह थॉर्नडाइक का बिल्लियों से था और वही संबंध कोहलर का क्या था? देखिए कोहलर ने जो है चिंपैंजी यानी कि वर्णमानुष से ये अपना सिद्धांत दिया था, तो ऑप्शन चार आपका करेक्ट होगा। अधिगम का पठार क्या है? तो अधिगम का पठार बोलते हैं अधिगम में अवरुद्ध वर्धन, यानी कि ऑप्शन दो आपका करेक्ट होगा। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पुस्तक का लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं वो हैं स्किनर, ऑप्शन दो करेक्ट। छात्रों में सही व्यवहार के परीक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो क्या है सबसे महत्वपूर्ण? सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट। समस्या समाधान में लक्ष्य प्रवणता के इस तरीके का क्वेश्चन है, सत्ताईसवां क्वेश्चन है आपका, तो हल इसका करेक्ट आंसर होगा सेकंड। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट, विचारधारा से संबंधित नहीं है सूक्ष्म शिक्षण की, तो वे हैं आपके डेविड ह्यूम, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा।
उनतीसवां देखते हैं तो उनतीसवें में आपको दिखाई दे रहा होगा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है तो दूरवर्ती स्तर, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तीस की बात करते हैं, तीस में आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। शिक्षण नीति नहीं है तो मस्तिष्क उद्वेलन, इसमें चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए चलते हैं। दोस्तों, मनोविज्ञान समाप्त हो चुका है, अब चलते हैं हिंदी भाषा की ओर। हिंदी भाषा का पहला यानी थर्टी वन क्वेश्चन है, चौराहा में समास कौन सा है? दीर्घ समास, ऑप्शन ए करेक्ट। अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना, तो ऑप्शन दो आपका करेक्ट होगा। गुप्त मंत्रणा करना। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की अगर बात करते हैं तो तैंतीस में आपका जो है थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, कोई भी पद प्रधान नहीं होता बरहु। तो चौंतीसवें क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो स्वर किसका भेद है, तो वर्ण आपका करेक्ट आंसर होगा। अत्याचार में उपसर्ग बताना है तो पहला ही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, अति। छत्तीसवां क्वेश्चन देखते हैं, जब शिक्षक की भाषा का अनुकरण करे तो उसे क्या कहते हैं? अनुकरण का सिद्धांत, यानी कि दो ऑप्शन करेक्ट। अंबर पनघट में ये इस तरीके का है, अलंकार पूछा है तो यहाँ पर होगा रूपक अलंकार, थर्ड ऑप्शन। उष्ण वर्ण पूछे गए हैं तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। और मेंढक का तत्सम रूप क्या है? मंडूक, ऑप्शन ए करेक्ट। चालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, दिग्गज की संधि विच्छेद, तो सेकंड ऑप्शन दिक प्लस गज। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए गुप्त शब्द का विलोम क्या होगा, तो थर्ड ऑप्शन यानी कि प्रकट। गांठ का पूरा यानी कि मालदार होना, ऑप्शन चार सही होगा बयालीसवें में। तिरालीसवें की अगर बात करते हैं, लक्ष्य का पहला ऑप्शन निशाना उद्देश्य। चवालीसवें की अगर बात करते हैं तो सेकंड ऑप्शन अमृत और पानी करेक्ट होगा। पैंतालीस की अगर बात करते हैं तो आँख का अंधा नाम नैनसुख यानी कि गुणों के विरुद्ध नाम का होना, पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस जो यहाँ पर गद्यांश से संबंधित है वो देखते हैं। पौधे हमें क्या नहीं देते हैं, तो जल, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा जल। सैंतालीसवां देखते हैं तो पर्यावरण असंतुलन का जो दुष्परिणाम है वो क्या नहीं है, दुष्परिणाम नहीं है पूछा गया है तो ऑप्शन चार आपका करेक्ट होगा, छायादार वृक्षों में फल नहीं लग पाना। कविता शिक्षण की विधि है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, तो थर्ड ऑप्शन अर्थबोध प्रणाली। क्वेश्चन नंबर उनचास की बात करते हैं तो सही नहीं है, कौन सा विलोम की दृष्टि से सही नहीं है, तो थर्ड ऑप्शन विश्लेषण विवेचन। पचास की अगर बात करते हैं तो सही नहीं माना जाएगा, तो इसमें भी आपका चौथा ऑप्शन कृति निकृष्ट पुरुष करेक्ट आंसर होगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन, तो एक लोक उक्ति यानी कि मुहावरा दिया गया है, इसमें आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा, किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर दूसरे को करना। क्वेश्चन नंबर बाईस बावन की बात करते हैं तो <clears throat> इसमें आपका चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा, लक्ष्मी गई और सोफिया आ गई, क्योंकि ये क्या है, संयुक्त वाक्य है। तिरपनवा देखते हैं तो जो कम खर्च करने वाला होता है उसे बोलते हैं अल्प व्यय, लेकिन यहाँ दिया गया है अपव्यय, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर चौवन की अगर बात करते हैं, नहीं मैं कल तुम्हारे घर नहीं आ सकूँगा, पहला ही ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर पचपन में अगर देखते हैं तो पचपन में आपका चौथा ऑप्शन जो है गलत अर्थ दिया गया है मुहावरे का, तो इसलिए चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन की अगर बात करते हैं तो छप्पन में आपका जो है चिरंतन का जो विलोम है वो होता है नस्वार, तो option D correct. Question number सत्तावन की बात करते हैं तो सेकंड ऑप्शन रास्ता में अपना आकलन करना बिल्कुल गलत अर्थ है मुहावरे का, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट। अट्ठावन का देखते हैं तो अट्ठावन में चौथा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, आ बैल मुझे मार, ये आपका सही आंसर होगा। उड्डन का संधि विच्छेद उनसठवां क्वेश्चन, तो फर्स्ट ऑप्शन उत प्लस डैन। साठवें में देखते हैं तो साठवां क्वेश्चन है शुद्धवर्तनी, तो शुद्धवर्तनी होगी आपकी सृष्टा, तो क्वेश्चन साठ का होगा चौथा ऑप्शन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन संस्कृत पर। दोस्तों हमने इंग्लिश का जो पोर्शन है उसका सॉल्यूशन अपनी वीडियो में डाल दिया है, आप यहाँ पर संस्कृत का जो सॉल्यूशन हमने नहीं डाला था इसलिए संस्कृत का बता रहे हैं इस पेपर में। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ संस्कृत भाषा से, तो इसमें आपका इकसठ में होगा थर्ड ऑप्शन सही। बासठ में सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर बासठ में आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा दृश्य। क्वेश्चन नंबर तिरसठ की बात करते हैं तो सात चौथा ऑप्शन सप्तमी विभक्ति करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ में आपकी गुण संधि होगी। चौसठ पैंसठ में देखते हैं तो अव्ययीभाव समास होगा, थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर छियासठ का अगर बात करते हैं तो सेकंड ऑप्शन यानी कि राज्य पुत्र आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ की बात करते हैं तो पहला ही ऑप्शन आपका सही होगा सड़सठ में। क्वेश्चन नंबर अड़सठ की बात करते हैं तो अड़सठ में आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर अड़सठ में अपादान। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर की अगर बात करते हैं तो उनहत्तर में आपका अधिकरण यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर की अगर बात करते हैं तो सत्तर में अगर आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में जो है थर्ड ऑप्शन विस्ती फलानी विसंती फलानी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखते हैं तो सौ पुरुष का अनुवाद होगा सतपुरुषा सेकंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में वी पहला ही ऑप्शन we correct होगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर की बात करते हैं पितृ शब्द का द्वितीय बहुवचन होगा पितरम सेकंड ऑप्शन। पिछहत्तरवां नदी शब्द का सप्तमी एक वचन है तो नदियाम यानी कि थर्ड ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर छिहत्तर की अगर बात करते हैं तो छिहत्तर में आपका सेकंड ऑप्शन न शोभ्यते। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर में आपका थर्ड ऑप्शन शत्रु। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर की बात करते हैं तो चौथा ऑप्शन यदि प्लस अपि। क्वेश्चन नंबर उनासी की बात करते हैं तो दिसम थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी में देखते हैं तो पूर्व रूप संधि यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इक्यासी पर आते हैं तो तोरली शब्द का उदाहरण है तो वो होगा तलैय यानी कि सेकंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर बयासी, सूर्य का पर्यायवाची नहीं है तो मित्रम पहला ही ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर तिरासी, दिस शब्द का बहुवचन रूप, शब्द रूप का तो थर्ड होगा इसका बहुवचन। और क्वेश्चन नंबर चौरासी का होगा सेकंड यानी कि कर्म कारक। क्वेश्चन नंबर पिचासी का सेकंड ऑप्शन, तेन ग्रंथ है पठ्यन्ते तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। छियासी का बात करते हैं तो छियासी में महिला जो है वो लिंग बहुत से बच्चों ने स्त्रीलिंग लगाया है लेकिन वो काफ़ी गलत है, तो इसमें होगा आपका पुल्लिंग, संस्कृत के अनुसार इसमें पुल्लिंग होगा। तो सतासी का अगर बात करते हैं तो बालक शब्द का ये पूछा गया है तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, बालक है। अट्ठासीवें का कन्या, कन्या से संबंधित है तो पहला ही ऑप्शन कन्या। नवासीवा धेनु रूप है तो धेनु क्या है, द्वितीय बहुवचन यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, नाइन्टी में देखते हैं तो प्रथमम प्रथमा द्विवचन यानी कि मधुनी रूप है। दोस्तों ये सामाजिक अध्ययन और अन्य विषय जो है कला वर्ग से संबंधित हम क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। तो 91 क्वेश्चन देखते हैं तो यहाँ पर होगा सेकंड ऑप्शन करेक्ट, दक्षिणी सूडान। अगला क्वेश्चन देखते हैं 92, तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। 93 में देखते हैं कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 94 में आपका सेकंड ऑप्शन यानी कि 10,000 लीटर करेक्ट होगा। 95 का अगर देखते हैं तो तने का, तने द्वारा यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट। छियानवे से देखते हैं तो यूरिया चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। सत्तानवे की बात करते हैं फूल आने से पूर्व की अवस्था second option. Question number 98 का देखते हैं तो यहाँ पर आपको टेंडोमीटर द्वारा यानी कि चौथा ऑप्शन। और यहाँ पर देखते हैं निन्यानवे का तो थर्ड ऑप्शन फलों के रस का थक्का बनना। सौवें क्वेश्चन को देखते हैं तो लाल रंग रंजक के कारण होता है लाइकोपिन, चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर 101, तो नींबू का फल प्रचुर स्रोत है सिट्रिक अम्ल का, यानी कि थर्ड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 102, नागपुर में है, नागपुर में है ये प्रयोगशाला। क्वेश्चन नंबर 103, अचल स्वर से पे, फर्स्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 104 में देखते हैं, राग यमन जो है कल्याण, कल्याण इसमें करेक्ट आंसर होगा। एक तो फर्स्ट ऑप्शन आपका 105 में करेक्ट होगा लय। 106 की बात करते हैं तो राग यमन यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट। 107 में देखते हैं श्यामलाल गुप्त पार्षद, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। 108 में थायरोक्सिन, सेकंड ऑप्शन। 108 की अगर बात करते हैं तो थायरोक्सिन आपका करेक्ट आंसर होगा, सेकंड ऑप्शन। 109 में अगर देखा जाए तो जल के माध्यम से पकाने की विधि क्या है, आपकी उपयुक्त सभी विधि हैं, यानी कि 109 का डी ऑप्शन। 110 में अगर बात की जाए तो ढोकला बनाने में प्रयुक्त विधि जो है उथली चिकनाई विधि, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। 111 में दो वर्ष से छः वर्ष की आयु के बच्चे को क्या कहा जाता है, तो शिशु अवस्था होती है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। 112 जल प्रदूषण का कारण क्या है, सभी तीनों कारण जो है जल प्रदूषण के हैं, तो उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर होगा। 113 की अगर बात की जाए तो 113 में क्या है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है, तो सभी उद्देश्य शारीरिक शिक्षा के हैं, तो करेक्ट आंसर होगा चौथा। बैडमिंटन से संबंधित खिलाड़ी कौन है, पीवी सिंधु, आप सभी जानते होंगे। दालों में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो दालें जो है प्रोटीन के लिए प्रमुख स्रोत हैं। एलएसडी का सेवन से क्या होता है, तो एलएसडी के सेवन से होता है मानसिक विभ्रम, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। व्यायाम के क्या लाभ हैं, देखिए व्यायाम से जो है ये तीनों ही लाभ होते हैं, तो चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 118 का देखते हैं तो व्रत आरेख उपयोगी है, तो थर्ड ऑप्शन समग्र के संबंध में किसी एक से मूल्य को प्रदर्शित करने के लिए। 119 का देखते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन परीक्षा निष्पादन पर। 120 में अगर देखा जाए तो तीनों ही ऑप्शन आपके करेक्ट हैं, तो चौथा ऑप्शन आपका सही होगा, उपयुक्त सभी। 121 की बात की जाए तो 121 में थर्ड ऑप्शन जो है आपका करेक्ट होगा, करके सीखना सीखने का एक महत्वपूर्ण तरीका है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 122। 122 में आपका <clears throat> चौथा ऑप्शन आपको सभी को दिखाई दे रहा होगा, सभी धर्मों और सामाजिक समूह के शामिल करना और उनका प्रतिनिधित्व करना, करेक्ट आंसर। 125, 123, सॉरी 123 में देखते हैं तो जीवन की किस घटना का चित्रण चक्र द्वारा हुआ है, तो संबोधि, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। 124 में देखते हैं तो इसकी पुष्टि किस अभिलेख में होती है, तो वो है आपका अशोक का अभिलेख, ऑप्शन ए करेक्ट। 125 सबसे प्राचीन जो चित्रकला के नमूने हैं वो भीमबेटका गुफा के हैं, तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा।
आत्मीय सभा का जो शुभारंभ किया था, स्थापना की थी, वो आत्माराम पांडुरंग जी ने की थी, तो चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 127 में अगर बात की जाए तो लॉर्ड होर्डिंग सेकंड आपका करेक्ट आंसर होगा थर्ड। 128 में अगर देखा जाए तो अकबर टू यानी कि चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। एक सौ उनतीस की अगर बात की जाए तो अठारह सौ छप्पन यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। 130 क्वेश्चन नंबर 130 में देखा जाए तो जहांगीर आपको दिखाई दे रहा होगा, उनके समय में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट। 131 की बात की जाए तो Qutubuddin Bakhtiyar Kaki third option is correct. 132 में देखते हैं तो आपका पहला ही ऑप्शन बाबर, और 133 में देखते हैं तो चौथा ऑप्शन यानी कि नागालैंड आपका करेक्ट होगा। 134 में अगर बात की जाए तो मूसी नदी के किनारे पर स्थित है हैदराबाद, तो ऑप्शन ए करेक्ट। 135 का देखते हैं तो कोयला क्या है, अवसादी सेल का, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा 135 में। 136 का देखते हैं तो 36 में आपका दूसरा ऑप्शन यानी कि बुध और शुक्र के जो है उपग्रह नहीं है। एक सौ सैंतीस देखते हैं लक्षद्वीप कहाँ स्थित है, तो अरब सागर यानी कि थर्ड ऑप्शन। एक सौ अड़तीस में देखते हैं तो भूमध्य रेखीय क्षेत्र यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। एक सौ उनतालीस में अगर बात की जाए तो संसार का छत पामीर का पठार कहा जाता है, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। सबसे बड़ा मरुस्थल एक सौ चालीसवें में पूछा गया था वो है आपका सहारा। एक सौ इकतालीस की अगर बात की जाए तो पाकल दुल पन बिजली परियोजना देखिए चिनाब नदी पर है, तो चिनाब नदी कहाँ है, जम्मू कश्मीर में, थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। एक सौ बयालीसवां देखते हैं तो रोपण फसल नहीं है, तो गेहूं की फसल जो है रोप कर नहीं की जाती। नाटो का मुख्यालय कहाँ है, ब्रुसेल्स में, ऑप्शन ए करेक्ट। संविधान की अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है, तो बाईस भाषाओं का उल्लेख है। प्रस्तावना में जो है भाग नहीं है, तो वो है आपका ऑप्शन चार संघात्मक। एक सौ छियालीसवें में देखते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन कौन सा है, तो वाद विवाद आपका चौथा आंसर करेक्ट होगा। सामाजिक अध्ययन में सम्मिलित नहीं है उच्च प्राथमिक स्तर पर, तो सेकंड ऑप्शन यानी कि दर्शन शास्त्र यहाँ पर हम नहीं पढ़ते हैं। एक सौ अड़तालीसवां देखते हैं तो स्थायी अध्यक्ष थे आपके राजेंद्र प्रसाद, तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रपति अनुपस्थिति में समस्त कार्य कौन करता है, उपराष्ट्रपति, यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अंतिम क्वेश्चन देख लेते हैं, किस नाभिकीय संधि का भारत में सदस्य जो है है, तो इन तीनों में है कोई भी संधि का भारत सदस्य नहीं है, तो चौथा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सी टेट और अन्य एग्जाम की भी हम आपको सबसे पहले सॉल्यूशन दे सकें और सबसे सटीक आंसर आपको दे सकें।
दोस्तों, अगर कोई त्रुटि हुई हो तो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।